हेलो फ्रेंड, मेरे चैनल में आप लोग का स्वागत है। तो आज मैं आप लोग के साथ मैंगो की केक की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। इसको बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही कम समय में बन के रेडी हो जाता है। मैं एक पीस आपको काट के दिखा रही हूँ। देखिए कितना स्पंजी बना है ये, आप देख सकते हैं। देखिए बहुत बढ़िया से बना है। तो आइए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक मिक्सी जार लेंगे, उसमें मीडियम साइज के कटोरी है, एक कटोरी सूजी डाल देंगे। अब इसी कटोरी से आधा कटोरी हम चीनी लेंगे, चीनी को भी इसमें डाल देंगे। अब इसमें हम पका हुआ 2 आम डाल देंगे, आम का गूदा। 2 बड़ा बड़ा आम डालने के बाद इसमें हम क्या करेंगे, फॉर्चून ऑयल डाल देंगे। आधा कटोरी है फॉर्चून ऑयल, बहुत छोटा कटोरी है मेरा, तो इसमें डाल देंगे। अब इसमें हम 3 बूंद वेनिला एसेंस डाल देंगे, इससे बहुत अच्छा खुशबू आता है केक का। अब ढक्कन बंद करके हम अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया से पिसा गया है। देखिए कितना बढ़िया ये स्मूथ सा एकदम बेटर है। अब इसको हम एक खाली कटोरी में निकाल लेंगे। अगर आपको लगे कि आप गाढ़ा है तो आप एक मैंगो और काट के डाल सकते हैं, लेकिन ये केक बनाने के लिए बिल्कुल एकदम परफेक्ट है। इसको हम 10 मिनट के लिए ढक के छोड़ देंगे ताकि सूजी हमारी अच्छे से पानी सोख ले।
आप देख सकते हैं 15 मिनट में ये बहुत अच्छे से घुल गया है, लेकिन हमको पानी डालने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। अब इसमें हम क्या करेंगे, एक पैकेट इनो डाल देंगे। आप इसके जगह सोडा भी डाल सकते हैं अगर इनो नहीं है तो। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि पूरी तरह से इसमें घुल जाए। इनो डालने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, इसलिए मैं अक्सर केक में इनो ही यूज करती हूँ। ऐसे इसको कुछ सेकंड के लिए अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब एक खाली केक वाला बर्तन लेंगे। मैंने इस खाली बर्तन में 2 चम्मच इसमें रिफाइन ऑयल डाल दिया है। ऑयल डाल के इसको पूरी तरह से फैला लेना है, ऐसे ही चारों तरफ से। अब इसमें हम इसी घोल को हम बर्तन में ट्रांसफर कर देंगे। अब चलिए गैस के तरफ चलते हैं। हमने एक खाली कढ़ाई लिया है, उसमें हम नमक डाल देंगे, इसको चारों तरफ से फैला देंगे। फिर इसमें एक स्टैंड डालेंगे। उसके बाद से हम इसी पे हम केक वाला बर्तन रख देंगे और फिर इसको हम ढक देंगे और पकने तक हम इसका वेट करेंगे। एक बार केक को हम चेक कर लेते हैं हुआ है कि नहीं हुआ है। ये पूरी तरह से हो गया है, देखिए बिल्कुल चिपक नहीं रहा है। 15 से 20 मिनट इसको लगा है, 20 मिनट लगा है इसको पकने में। अब इसको हम नीचे उतार लेते हैं, गैस को ऑफ कर देते हैं। अब इसको हम ठंडा होने देंगे।
लीजिए फ्रेंड, केक हमारा रेडी है, आप देख सकते हैं। अब इसको हम सीधा कर लेते हैं। मैं आपको दिखा रही हूँ, देखिए कितना ये स्पंजी बना है, आप देख सकते हैं। अब इसे हम थोड़ा सा, अगर आपके पास टूटी फ्रूटी है तो इसका यूज कर सकते हैं, मेरे पास नहीं है इसलिए मैं कुछ ड्राई फ्रूट इसमें डाल रही हूँ। लीजिए फ्रेंड, केक हमारा रेडी है, आप देख सकते हैं Mango का कितना ही बढ़िया केक बना है। इसको बनाना बिल्कुल झंझट का काम नहीं है, ये 15 से 20 मिनट में अच्छे से रेडी हो जाता है। अगर मेरा वीडियो आप लोग को अच्छा लगता है प्लीज़ मेरे चैनल को सपोर्ट करिए। फिर मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.